हम लोग पावर सिस्टम विजिट करते हैं तो वहाँ पे हमें कुछ इस तरीके की दो आइडेंटिकल चीज़ें देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब अगर मैं आपसे पूछूँ कि ये दोनों क्या हैं तो आपका एक जनरल आंसर हो सकता है सर देखने में तो दोनों Transformer जैसे ही लग रहे हैं, लेकिन ये आंसर गलत है। पहली वाली ये जो आप चीज़ देख रहे हो जहाँ पे ब्राउन वाइंडिंग इस तरीके से की गई है, this one is your reactor and the other one is your three phase transformer. So देखने में तो ये दोनों सेम है, लेकिन इनकी वर्किंग, इनका ऑपरेशन और सब कुछ एकदम अलग है। तो आज इस लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे कि क्या डिफरेंस है एक Reactor में वर्सेस Transformer में। ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है क्योंकि जब हम विजिट करते हैं सब स्टेशंस को या पावर सिस्टम्स को, पावर स्टेशंस को, तो वहाँ पे ये दोनों चीज़ें हमें दिखने में एकदम सिमिलर होंगी। आपके मन में आएगा कि सर दोनों ही रिएक्टिव पावर में वर्क करती हैं, दोनों के अंदर ही कॉयल है, तो डिफरेंस क्या है? तो आज मैं आपके सामने पेश करूंगा कई सारे ऐसे डिफरेंसेस जो बड़े इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये लेक्चर बड़ा इंपॉर्टेंट है अगर आप वाइवा देने जाते हो और वहाँ पे अगेन पावर सिस्टम में आपका एक स्ट्रॉन्ग सब्जेक्ट है तो यहाँ पे आपको घुमाया जा सकता है। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर पर्पस की बात कर लें तो सबसे पहला अंतर तो पर्पस में ही आ जाता है। अगर मैं बात करता हूँ Transformer की, तो Transformer को इसलिए बनाया गया था ताकि हम लोग सोर्स से लोड तक पावर को भेज सकें एफिशिएंटली। यानी कि इसका मेन काम क्या था कि हम एफिशिएंटली पावर को ट्रांसफ़र कर सकें। That is why its name is transformer, यानी कि जो पावर को ट्रांसफ़र कर सके, ट्रांसफॉर्म कर सके from primary to secondary efficiently. आपको पता होगा अगर आपने न्यूमेरिकल सॉल्व करे होंगे कि Transformer की जो एफिशिएंसी होती है वो बेस्ट होती है जितनी भी electromechanical energy electromagnetic energy conversion devices हैं उन सब में। तो इसीलिए Transformer का बेसिक सोल पर्पस जो डिज़ाइन करने का था वो था कि एफिशिएंटली पावर को ट्रांसफ़र करना। हमें इससे नहीं मतलब है कि पावर कौन से लेवल पे जा रही है, किस लेवल पे जा रही है, स्टेप अप स्टेप डाउन, इससे कोई फ़र्क, इससे एक ये एक अलग पैरामीटर था, पर जो भी हो वो एफिशिएंटली होना चाहिए। वहीं पे अगर हम Reactor की बात कर लेते हैं तो यहाँ पे हमारा पूरा पर्पस है, पूरा फोकस है कि कंट्रोल करना रिएक्टिव पावर लेवल को इन पावर सिस्टम में। यानी कि Transformer केवल एफिशिएंटली पावर को ट्रांसफ़र करता है, उसे इससे कोई मतलब नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि पावर सिस्टम में तुम्हारे रिएक्टिव पावर ज़्यादा है कि कम है, इससे उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। जबकि Reactor जो है ये एक्टिव रोल प्ले करता है इसको कंट्रोल करने के लिए कि तुम्हारे पावर सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर कैसी है। आपको याद होगा मैंने एक लेक्चर पीछे पढ़ाया था जहाँ पे मैंने बताया था कि अगर सिस्टम में रिएक्टिव पावर ज़्यादा हो गई तो स्वेल अप हो जाता है। रिएक्टिव पावर बढ़ने से हम अगर हम पावर सिस्टम को एक पाइप की तरह देखें तो अंदर उसके पानी भरता चला जा रहा है रिएक्टिव पावर का और वो कुछ स्वेल हो जाता है। आपको याद होगा कुछ इस तरीके का मैंने डायग्राम आपके लिए बनाया था इस तरीके से कि अगर पावर सिस्टम स्वेल अप होगा, क्यों समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि हम लोग रिएक्टिव पावर जो है हम ज़्यादा दे रहे हैं लेकिन निकल कम रही है, छोटी सी रिएक्टिव पावर निकल रही है। तो ये चीज़ें हमने ऑलरेडी डिस्कवर करी थी, ठीक है। नाउ इसका काम क्या होता है, तो ये रिएक्टिव पावर को लेवल को कंट्रोल करता है और अल्टीमेटली रिएक्टिव पावर लेवल कैसे कंट्रोल कर सकते हैं with the help of voltage. तो विद द मतलब कैसे पता चलेगा कि रिएक्टिव पावर स्वेल अप हो गई है, तो रिएक्टिव पावर स्वेल अप होने का मतलब होता है वोल्टेज प्रोफाइल स्वेल अप हो जाना। यानी कि अगर हम बात करें पावर सिस्टम के अंदर रिएक्टिव पावर बढ़ जाती है तो क्या होगा, तो रिएक्टिव पावर बढ़ने से क्या होगा, वी सप्लाई से ज़्यादा वी रिसीविंग एंड वोल्टेज हमें मिलने लगेगा। And it is and it is a similar case which happens in Ferranti effect, यानी कि फेरांटी इफेक्ट जो है वो इसी बात को शो करता है। क्लियर हो गया यहाँ पे।
तो आई होप समझ में आ रहा होगा। तो सबसे बड़ा डिफरेंस जो है Transformer और Reactor में वो है उसके पर्पस पे। Reactor जो है वो पूरी तरीके से फोकस होता है कि हमें क्या करना है, कैसे भी करके रिएक्टिव पावर को सिस्टम के अंदर से सक करके बाहर निकालना है, अदरवाइज वोल्टेज स्वेल हो जाएंगे, सप्लाई एंड से ज़्यादा रिसीविंग एंड वोल्टेज मिलने लग जाएगा और फरांटी इफेक्ट पिक्चर में आ जाएगा। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। आगे चलते हैं ना, दूसरी बात कर लें अगर सर्किट डायग्राम की, तो सर्किट डायग्राम में काफ़ी बड़ा डिफरेंस होता है। अगर हम Transformer की बात करें तो ये दो इस तरीके के आपको सर्किट डायग्राम पर्टिकुलरली हमें देखने को मिलेगा। वहीं पर Reactor की बात कर लेते हैं तो Reactor दो तरीके के हो सकते हैं, एक होता है शंट और एक होता है सीरीज Reactor. लेकिन आपको यहाँ पे एक, एक सिंपल चीज़ देखने को मिलेगी कि देयर इज अ डिफरेंस. क्या डिफरेंस है? Transformer में दो कॉइलों का इस्तेमाल हुआ है, जबकि आप Reactor देखोगे तो Reactor इज जस्ट एन एक इंडक्टर की तरह, एक सिंगल कॉइल की तरह वर्क करेगा। यहाँ पे जो डायग्राम में तीन कॉइल दिख रही हैं वो बेसिकली थ्री अलग अलग फेजेस के लिए हैं। single phase के लिए सिंगल कॉइल का हम लोग इस्तेमाल करते हैं। नेक्स्ट आता है नंबर ऑफ वाइंडिंग्स। यही जो मैंने अभी पीछे बताया, Transformer होगा तो उसके अंदर मिनिमम दो वाइंडिंग होंगी हर एक फेज़ के लिए। समझ में आ रहा है? यानी कि जो जनरल transformers होते हैं three phase transformer, तो वहाँ पे दो वाइंडिंग का इस्तेमाल करा जाएगा हर फेज़ के लिए। आर वाई बी यानी कि छः वाइंडिंग होगी, एक primary secondary primary secondary primary secondary, इस तरीके से, ठीक है। वहीं पे अगर हम लोग Reactor की बात कर लें तो अभी पीछे हमने डायग्राम में देखा था एक वाइंडिंग होगी एक फेज़ के लिए, यानी कि वहाँ पे प्राइमरी सेकेंडरी जैसा कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। वहाँ पे आपके तीन फेज़ हैं तो तीन वाइंडिंग आपको देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आ जाता है वर्किंग इंडक्शन, ठीक है, मतलब कि इंडक्शन के कौन से कॉन्सेप्ट पे ये वर्क करती हैं। तो आपको पता होगा इंडक्शन के दो कॉन्सेप्ट हैं, एक है म्यूचुअल और एक है सेल्फ। तो अगर मैं बात करता हूँ Transformer की, तो Transformer मेनली वर्क करते हैं म्यूचुअल इंडक्शन पे। आपको याद होगा कि प्राइमरी कॉइल से निकल के फ्लक्स जो सेकेंडरी कॉइल में जाता था, दैट इज़ हम उसको क्या कहते थे, हम उसको कहते थे आई थिंक हाँ मेन फ्लक्स। याद हो गया आपको, थोड़ा सा मिस हो गया था, ठीक है, मेन फ्लक्स उसको कहते थे, ठीक है। तो यही मेन फ्लक्स क्या होता था, this is actually the flux of mutual induction, जो यानी कि जो म्यूचुअल इंडक्शन का जो फ्लक्स था, जो काम का फ्लक्स था, यूजफुल फ्लक्स जिसे हम लोग कह देते थे, वो हो जाता था हमारा म्यूचुअल इंडक्शन वाला फ्लक्स। उसको हम लोग फाइव एम से रिप्रेजेंट करते थे। आई होप याद आया होगा आपको, Transformer एक जब मैंने आपको पढ़ाया था, अगर आपने मेरे से पढ़ा या कहीं से भी पढ़ा आपको ये बात याद आ गई होगी, ठीक है। तो Transformer जो होता है वो बेसिकली म्यूचुअल इंडक्शन पे काम करता है, ठीक। और वहाँ पे जो फ्लक्स दोनों कॉइलों को लिंक नहीं करता उसे हम लोग लीकेज का नाम दे देते हैं, ये भी मैंने बताया हुआ है। यानी कि फॉर एग्जांपल ये कोई कॉइल है, इसके अंदर इस तरीके से फ्लक्स बना, एक ये लिंक कर गया और एक कुछ ऐसे निकल गया, इसी तरीके से ये बना, कुछ लिंक करके कुछ निकल गया। तो ये जो ऐसा फ्लक्स होता था जो सेल्फ इंडक्शन में तो पार्टिसिपेट करता था लेकिन म्यूचुअल में पार्टिसिपेट नहीं करता था, उसको हम लोग क्या कह देते थे, इसको लीकेज फ्लक्स कह देते थे, लीकेज फ्लक्स। यहीं से एक्स एल वन और एक्स एल टू का कॉन्सेप्ट निकल के आता है। आपने अगर Transformer नहीं ध्यान से पढ़ा है तो मेरा लेक्चर सीरीज ऑलरेडी इस पर पड़ी हुई है, आप उसको जाके देखें, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये जो फ्लक्स होता था, यानी कि देखो जो दोनों कॉइलों को लिंक करेगा, दिस इज यूजफुल फ्लक्स, इसको हम लोग कह देते थे यूजफुल फ्लक्स, याद आया, यूजफुल फ्लक्स, ठीक है।
और जो फ्लक्स केवल सेल्फ इंडक्शन में पार्टिसिपेट करता था पर म्यूचुअल इंडक्शन में गायब हो जाता था, that particular flux is known as leakage flux, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि फ्लक्स निकला और लीक हो गया, मतलब दस लाइनें निकली और वापस आई तो छः ही आई, चार लाइनें खो गई, ऐसा नहीं होता है। कि ये चीज़ मैंने ऑलरेडी आपको कई बार बताई हुई है कि फ्लक्स जो होता है वो हमेशा क्लोज लूप में एग्जिस्ट करता है, तो नॉर्थ से निकल के वापस तो आएगा ही। तो लीकेज का क्या मतलब? तो लीकेज का मतलब है जो एक वाइंडिंग को लिंक करे और दूसरी वाइंडिंग को लिंक ना करे, that is why we use the word leakage flux. समझ में आ रहा है? तो लीकेज का एग्जैक्ट मीनिंग समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं Reactor की, तो Reactor की खास बात क्या होती है, ये सिंग, ये सेल्फ इंडक्शन पे वर्क करता है, सीधी सी बात है, मतलब इसके अंदर कोई म्यूचुअल इंडक्शन जैसी चीज़ नहीं होती। रीज़न भी है कि हमारे पास क्योंकि दो कॉइल हम नहीं ले रहे हैं तो हमें म्यूचुअल इंडक्शन की ज़रूरत भी नहीं है, तो it's works on self induction. तो ये एक बड़ा मेजर डिफरेंस है, दोनों इंडक्शन पे वर्क करते हैं। जैसे अगर आपसे कोई पूछ ले कि Transformer भी इंडक्शन पे वर्क करता है, आप कहोगे हाँ सर, और जो तुम्हारा Reactor है वो भी वर्क करता है, तो आप कहोगे हाँ सर। तो अंतर क्या है? तो भाई Reactor फुली फोकस्ड होता है सेल्फ इंडक्शन पे, जबकि Transformer का जो मेन ऑपरेशन होता है पावर को ट्रांसफर करना फ्रॉम प्राइमरी टू सेकेंडरी, वो केवल हो पाता है बिकॉज ऑफ यूजफुल फ्लक्स और म्यूचुअल इंडक्शन के थ्रू। ना अगर हम बात करते हैं मैग्नेटाइजिंग करंट की, ये बड़ा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इसको समझ लेते हैं। ये ऑलरेडी मैंने वैसे पढ़ाया हुआ है, लेकिन हल्का सा रिवाइज भी हो जाएगा, जरा इसको समझते हैं। अगर हम बात करते हैं Transformer के सर्किट की, ओरिजिनल सर्किट की जो हम लोग बनाते हैं, ठीक है। अब इसके अंदर क्या होता है, जैसे ही हम यहाँ पे एक सोर्स लगाएंगे और यहाँ पे लोड लगाएंगे तो सर्किट कंप्लीट हो गया। तो यहाँ पे करंट आई टू आ जाएगी, इस आई टू को फुलफिल करने के लिए आई वन डैश फ्लो करेगी और कोर को फुलफिल करने के लिए आई नॉट फ्लो करेगी। ये आपकी कोर है, ठीक है, आपको पता होगा। ये होती है आपकी प्राइमरी साइड, ये होती है सेकेंडरी साइड, ये होती है load side and this is your core, ठीक है, ये आपकी हो गई कोर। तो एक करंट जाएगी जो इस आई टू के रिस्पॉन्स में जाएगी, उसको हम कहते हैं आई वन डैश, और एक करंट जो होती है आई नॉट होती है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं नो लोड करंट, यानी कि ये तब भी फ्लो करती है जब ओपन होता है सेकेंडरी। सेकेंडरी को ओपन कर दोगे तब भी आई नॉट तो फ्लो करेगी, तो ये नो लोड करंट कहलाती है। इसका काम क्या होता है, इसका काम होता है कोर के कंपोनेंट को फुलफिल करना, ठीक है, ये हो गया। और इन दोनों को मिला के बनता है आई वन डैश और आई नॉट, इसको कहते हैं आई प्राइमरी करंट। तो प्राइमरी करंट जो होता है वो कितना होता है, आई नॉट होता है प्लस आई वन डैश होता है, इसका फेजर सम। समझ में आ रही बात है, आई होप क्लियर हो गया होगा। नाउ अगर हम इनको बड़े ध्यान से देखें तो यहाँ पे आई जो होता है वो फुल लोड करंट हो गया और आई नॉट हो गया नो लोड करंट, ठीक। जनरली आपने इसको पढ़ा होगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये कि अगर आपसे कोई पूछता है कि नो लोड करंट कितना होता है, तो Transformer में नो लोड करंट जो होता है वो टू टू थ्री परसेंट होता है फुल लोड करंट के। यहीं पे अगर हम चले, एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपको आपने पढ़ा होगा इंडक्शन मोटर जो होती है वो सिमिलर होती है Transformer के, लेकिन इसके अंदर जो नो लोड करंट होता है वो कितना होता है, ट्वेंटी फाइव टू थर्टी परसेंट होता है ऑफ फुल लोड करंट, जबकि Transformer के अंदर आई नॉट जो होता है वो कितना होता है, टू टू थ्री परसेंट होता है। तो एक बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन पूछा जाता है वाइवा में, बहुत बार पूछा जाता है कि भैया इंडक्शन मोटर में इतना हाई नो लोड करंट क्यों होता है। तो मैं आपको बता दूं इसका पीछे रीज़न क्या है कि यहाँ पे जो Transformer होता है इसके अंदर हम लोग यूज़ करते हैं कोर का। देखो नो लोड करंट का मेनली काम क्या होता है, नो लोड करंट का मेन काम होता है मैग्नेटाइजिंग करंट को सेटअप करना, यानी कि फ्लक्स सेटअप करना। अब ये नो लोड करंट का मेन काम समझ में आ गया, इसका काम होता है, मेन काम होता है फ्लक्स को सेटअप करना, फ्लक्स सेटअप करना, ठीक है।
प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में फ्लक्स सेटअप करना। अब क्योंकि इसके अंदर हम लोग फेरोमैग्नेटिक कोर, फेरोमैग्नेटिक कोर और इससे अच्छी कौन सी होती है, सी आर जी यू का इस्तेमाल करते हैं, तो बहुत ही कम ताकत की ज़रूरत लगती है। तो बहुत कम ताकत ज़रूरत लगेगी फ्लक्स सेटअप करने पे, तो बहुत ही कम मैग्नेटाइजिंग करंट की डिमांड होगी। तो Transformer में इसीलिए जो नो लोड करंट होती है वो टू टू थ्री परसेंट होती है फुल लोड करंट के, क्योंकि डिमांड, क्योंकि जो फ्लक्स सेटअप करने में जो ताकत लगने वाली है, जो करंट की ज़रूरत पड़ती है, वो बहुत कम करंट से काम चल जाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं इंडक्शन मोटर की three phase, तो आपने देखा होगा इंडक्शन मोटर में रोटर और स्टेटर के बीच में, ये स्टेटर हो गया, ये रोटर हो गया, इनके बीच में एयर गैप एग्जिस्ट करता है बड़ा सा। अब ये जो एयर गैप होता है, ये एयर आ गई यहाँ पे, एयर का मतलब क्या हुआ, हाई रिलक्टेंस, समझ में आ रहा है, जबकि कोर का मतलब क्या हुआ, लीस्ट रिलक्टेंस, तो इसका रिलक्टेंस बहुत कम है, तो छोटे से करंट में two to three percent of full load current में काम बन जाएगा। लेकिन अगर हम three phase उसमें इंडक्शन मोटर की बात करते हैं, तो क्योंकि एयर आ गई बीच में, तो तीस से पच्चीस से तीस परसेंट नो लोड करंट की जरूरत पड़ेगी, पच्चीस तीस percent of full load current, इतना ज़्यादा करंट जरूरत पड़ेगा कोर के अंदर फ्लक्स सेटअप, प्राइमरी और सेकेंडरी वाइंडिंग के बीच में फ्लक्स सेटअप करने के लिए। रीज़न क्या है, क्योंकि एयर है, एयर का रिलक्टेंस बहुत हाई होता है। तो that is the main reason कि जिसकी वजह से हम लोग इंडक्शन मोटर के अंदर हमारा जो नो लोड करंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा निकल के आता है। ठीक है, आयु समझ में आ गया होगा। नाउ अगर हम इसको बड़े ध्यान से देखें, two to three percent of full load current ये निकल के आए no load current. Now no load current भी दो पार्ट्स में डिवाइड होता है, एक होता है उसमें मैग्नेटाइजिंग कंपोनेंट I am और एक होता है आई सी, यानी कि कोर लॉस कंपोनेंट, जो हिस्टेरिसिस एडी करंट लॉसेज होते हैं उनको रिप्रेजेंट करने के लिए। तो लॉसेज हम लोग मिनिमम ही रखते हैं, तो मेन करंट जो जाता है आई नॉट का वो मैग्नेटाइजिंग करंट में जाता है। ठीक है, अब ये दो कंपोनेंट हमने तोड़ दिए, समझ में आ गया। अब देखो एक बड़ा इंटरेस्टिंग फैक्ट, आई नॉट ही टू टू थ्री परसेंट है फुल लोड करंट के, तो I am क्या होगा, I am तो बिल्कुल नेग्लिजिबल हो जाएगा ना, यानी कि I am तो और कम होगा compare to the no load current, यानी no load current further divide हो रही है I am और आई सी में। तो जब आई नॉट ही टू टू थ्री परसेंट है तो I am तो और कम होगा ना, नेग्लिजिबल होगा compare to the full load current. ठीक, तो यहाँ से एक बात मोटा मोटा तौर पे हमने क्या निकाला कि भाई जो मैग्नेटाइजिंग करंट है, यानी कि मैग्नेटाइजिंग करंट आई मैग्नेटाइजिंग जो करंट है ऑफ Transformer, वो क्या होती है, वो नेग्लिजिबल होती है, negligible compare to I full load current. ठीक है, तो फुल लोड करंट जो होती है उसके नेग्लिजिबल होगी compare to the full load current के, फुल लोड करंट के कंपैरिजन में मैग्नेटाइजिंग करंट बहुत ही कम होगी। ना अब बात कर लेते हैं Reactor की। Reactor को अगर बहुत ध्यान से देखोगे तो Reactor के अंदर जो मेन करंट है वो ही मैग्नेटाइजिंग करंट है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसा पैरेलल पाथ तो है नहीं कोर का, तो इसीलिए जो मेन करंट होती है और जो मैग्नेटाइजिंग करंट होती है वो इक्विवेलेंट निकल के आते हैं। That is a big difference, समझ में आ रहा है, क्योंकि Transformer में मैग्नेटाइजिंग करंट बहुत ही कम नेग्लिजिबल है compare to the full load current, और यहाँ पे देख सकते हो Reactor में कितनी है, लगभग बराबर है, यानी कि एग्जैक्ट लगभग क्यों बराबर ही है, क्योंकि एकदम सीरीज में आ रहा है। तो यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट डिफरेंस आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि मैग्नेटाइजिंग करंट जो होगी वो इक्वल निकल के आएगी फुल लोड करंट के। So this is the biggest difference जो आप देख सकते हो यहाँ पे, समझ में आ गया।
नाउ नेक्स्ट बात कर लेते हैं रेटिंग की। रेटिंग जो होती है Transformer की रेटिंग जो होती है वो एमवीए और केवीए में की जाती है, जबकि Reactor की जो रेटिंग होती है वो केवीआर और एमवीआर में की जाती है, ठीक है। क्यों? क्योंकि Reactor आपका मेनली काम कर रहा है रिएक्टिव कंपोनेंट की तरह। तो Reactor हो गया या कैपेसिटर हो गया, ये वर्क्स करते हैं क्योंकि ये इनका मेन काम होता है, तो ये वर्क कर रहे हैं एज अ कंपनसेटर या कह सकते हैं एज अ रिएक्टिव पावर को कंपनसेट करने के लिए ये मेनली वर्क कर रहे हैं। तो क्योंकि इनकी जो मेन डीलिंग है वो रिएक्टिव पावर के प्रति है, इसीलिए इनकी जो रेटिंग है वो के वी आर, आपको याद होगा वी ए आर किसकी यूनिट होती है, रिएक्टिव पावर की, और ये कंपोनेंट जो है ये रिएक्टिव पावर के ऊपर ही वर्क करते हैं, इसीलिए इनकी रेटिंग भी के वी ए आर में ही रिप्रेजेंट की जाती है। समझ में आ रहा है? जबकि Transformer की रेटिंग एम वी और के वी ए में, आपको याद होगा एक रेटिंग के ऊपर मैंने लेक्चर बनाया था। जब भी हम सोर्स की बात करते हैं, कोई भी ऐसी चीज़ जो सोर्स की तरह वर्क करेगी फॉर लोड साइड, वो हमेशा रेटिंग उसकी होगी एम वी ए में या फिर के वी ए में होगी, ठीक है, चाहे वो अल्टरनेटर हो चाहे Transformer हो। ट्रांस अब आपको Transformer तो सर सोर्स नहीं है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन अगर for example this is your generator and this is your transformer and there is the load, ठीक है, तो अब लोड से पूछोगे तो लोड को नहीं पता जनरेटर कहाँ से कौन है, मैं नहीं जानता, थर्ड पार्टी है जनरेटर। लोड से पूछोगे तो उसकी नज़र में सोर्स कौन है, Transformer है। अगर लोड को एक्स्ट्रा पावर की डिमांड होगी कौन पूरी करेगा, Transformer पूरी करेगा। अब Transformer कहाँ से पूरी कर रहा है, वो Transformer का सरदर्द है। तो Transformer से पूछोगे तो अगर जनरेटर साइड से देखोगे, बड़ा इंटरेस्टिंग सा है ये एक व्यू, अगर आप जनरेटर पे खड़े होकर पूछोगे तो Transformer जो है वो एक्ट एज अ लोड। बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट है ये कि जनरेटर की नज़र से देखोगे तो Transformer एक लोड की तरह दिखेगा, ठीक है, क्यों? क्योंकि Transformer उससे सप्लाई मांग रहा है। लेकिन अगर लोड की नज़र से देखोगे तो Transformer एज अ सोर्स देखने को मिलेगा आपको, क्यों? क्योंकि Transformer से ही पावर आ रही है। तो लोड देख, जो भी डिमांड, जो भी पावर की डिमांड करता है वो बन जाता है आपका लोड, और जो पावर की सप्लाई करता है वो बन जाता है हमारा सोर्स, ठीक है। तो अगर जनरेटर से पूछोगे तो Transformer लोड है, लोड से पूछोगे तो Transformer एक सोर्स है, ठीक है। तो ब्रॉडली अगर बात करें तो Transformer एक सोर्स की तरह ही देखा जाता है फ्रॉम लोड पर्सपेक्टिव। जनरेटर के पर्सपेक्टिव से हम लोग जनरली इसको डील नहीं करते, तो इसीलिए क्या होता है हम लोग इसे सोर्स की तरह ही ट्रीट करते हैं। दूसरी बात एक ये भी है कि इसके पीछे, क्योंकि हमें नहीं पता सेकेंडरी पे कितने पावर फैक्टर का लोड लगाया जाएगा, जब हमें पता ही नहीं है तो हम लोग अगर हम लोग इसको रेटिंग करें इसकी एक्टिव पावर में यानी किलोवाट में, तो उसके लिए मुझे K V A into cos phi करना पड़ेगा। अब कॉस फाई तो हमें पता ही नहीं है ना, तो इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, इसीलिए इसकी रेटिंग जो होती है के वी ए में की जाती है। तो आई होप समझ में आ गया होगा। आई होप लेक्चर आपको पसंद आया होगा। यहाँ पे मैंने शॉर्ट में इसको कंसाइज करा है, डिफरेंस इसको पॉइंट आउट करा है कि अगर आपसे कोई पूछ ले कि Reactor और Transformer में क्या अंतर है, क्योंकि देखने में दोनों एक जैसे लगते हैं, हम बिल्कुल सिमिलैरिटीज़ हैं काफ़ी ज़्यादा, दोनों के दोनों इंडक्शन पे वर्क करते हैं, तो इनकी जो बारीक अंतर हैं, ऐसे अंतर जो आपको जनरली हर जगह अवेलेबल नहीं होंगे, वो यहाँ पे मैंने कवर करने की कोशिश करी है। साथ ही साथ मैंने आसपास के कॉन्सेप्ट को भी कवर किया, जैसे magnetising current, no load current. तो अगर आप लेक्चर देखते हो कोई भी मेरा, तो वहाँ पे वो लेक्चर का डिस्कशन उस लेक्चर तक ही सीमित नहीं रहता है। मेरी कोशिश रहती है कि आसपास की जो भी चीज़ें हैं उन्हें भी उसके अंदर डालता रहूँ, ताकि आप लोगों का रिवाइज अप होता रहे, कनेक्शन मिलता रहे, ठीक है। अगर आपको लेक्चर पसंद आए तो लाइक कर सकते हैं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। जिसे ज़रूरत है उसे इस लेक्चर को जरूर शेयर करें, ताकि उनकी लाइफ में मैं कुछ हेल्प कर पाऊँ।